जिला अस्पताल विस्तार से दुर्ग में मेट्रो सिटी की तर्ज पर मिलेगी स्वास्थ्य सुविधाएँ। वोरा ने अस्पताल का जायजा लेते हुए कहा कि सवा तीन साल में 35 करोड़ से शासकीय अस्पताल का हुआ है कायाकल्प।
जिले का सबसे बड़ा शासकीय जिला अस्पताल अब और भी बेहतर होने जा रहा है। दुर्ग संभाग में आसपास के सभी ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में निवासरत मध्यम वर्ग, गरीब, मजदूर एवं बीपीएल परिवारों को स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करने वाला 22 अप्रैल को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल दुर्ग आगमन पर जिन कार्यों को जनता को समर्पित करेंगे, उनमें सबसे महत्वपूर्ण सात करोड़ की लागत से बना चौहत्तर बिस्तर एवं दस वेंटिलेटर से लैस सीसीयू वाला नवीन सर्जिकल वार्ड भी शामिल है। उद्घाटन से पूर्व निरीक्षण में पहुँचे वरिष्ठ कांग्रेस विधायक अरुण वोरा ने कहा कि रोज़गार एवं स्वास्थ्य की दिशा में सरकार की उपलब्धियाँ अभूतपूर्व है। आम जनता को कांग्रेस से बेहतर शासन नहीं मिल सकता। कोरोना काल के बाद एक तरफ़ जहाँ ज़्यादातर राज्य आर्थिक संकट से एवं आम जनता महामारी से जूझ रही थी, ऐसे में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में दुर्ग ज़िले में स्वास्थ्य सुविधाओं में बुनियादी ढांचे का सराहनीय विकास कार्य किया गया है। 16 करोड़ से 100 बिस्तर युक्त जच्चा बच्चा अस्पताल एवं चिल्ड्रन आईसीयू अपनी तरह की पहली शासकीय योजनाओं में शामिल है। अब सात करोड़ की लागत से अत्याधुनिक सर्जिकल वार्ड बन जाने से दुर्ग शहर में देश की राजधानी दिल्ली के स्तर की स्वास्थ्य सुविधाएँ आम जनता को मुफ़्त में प्रदान की जाएगी। हमर लैब का शुभारंभ होने से 114 तरह की जाँच मरीजों के लिए निःशुल्क जहाँ होगी, वहीं लगातार प्रयासों से एक करोड़ की लागत से वायरोलॉजी लैब प्रारंभ होने से कोरोना समेत विभिन्न जांचों के लिए शहर को अन्य अस्पतालों पर निर्भर नहीं रहना होगा। धनवंतरी सस्ती दवा दुकान की जेनेरिक दवाइयाँ लगातार जनता का आर्थिक बोझ कम कर रही हैं। विगत सवा तीन वर्षों में कांग्रेस का शासन आने के बाद 16 करोड़ का जच्चा बच्चा अस्पताल, 7 करोड़ के सर्जिकल वार्ड, 2 करोड़ के ट्रामा यूनिट, तीन नवीन ऑक्सीजन प्लांट, एक लाख के वायरोलॉजी लैब, 50 लाख के हमर लैब, शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना के लिए पाँच मोबाइल वैन एवं नवीन एंबुलेंस के साथ ही 35 करोड़ से अधिक की राशि जन स्वास्थ्य के लिए खर्च की गई है। वोरा ने यह भी कहा कि आने वाले समय में दुर्ग जिला अस्पताल मरीजों के लिए और भी आधुनिक एवं जीवन रक्षक साबित होगा। इस दौरान निगम दुर्ग महापौर धीरज बाकलीवाल, डॉक्टर राजेंद्र खंडेलवाल, डॉक्टर अखिलेश यादव, अस्पताल प्रबंधक अरुण पवार एवं चिकित्सकीय स्टाफ मौजूद रहे। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।